singhnad guggul एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसका उपयोग कई प्रकार के रोगों में सफलतापूर्वक किया जाता है। वायु दोष में singhnad guggul का सेवन किसी वरदान से कम नहीं है। singhnad guggul का सेवन आपको वायु दोष में अवश्य करना चाहिए, इससे आपको काफी राहत मिलती है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कीर्ति दीक्षित, स्वागत है आपका Knowledge Sathi पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं singhnad guggul के बारे में, जो कि एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसके अलावा singhnad guggul का सेवन और भी कई प्रकार के रोगों में किया जाता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस अर्थात जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, बदन दर्द और कंधे का दर्द आदि रोगों में इसका सेवन बहुत ही लाभदायक होता है। singhnad guggul का निर्माण डाबर, वैद्यनाथ एवं दिव्य पतंजलि, इसके अलावा बहुत सी कंपनीज करती हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं singhnad guggul को किन इंग्रेडिएंट से बनाया जाता है। उन इंग्रेडिएंट्स का नाम है आमलकी, हरितकी, विभितकी, शुद्ध गंधक, शुद्ध गुग्गुल, एरंड तेल और जल। तो singhnad guggul बनाने के लिए इन सारे इंग्रेडिएंट्स का यूज किया जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं singhnad guggul के फायदों के बारे में। अगर हम singhnad guggul के फायदों की बात करें तो आप singhnad guggul का सेवन आम दोष एवं वायु दोष में कर सकते हैं। इस बीमारी में singhnad guggul का सेवन करने से बहुत लाभ मिलता है। इसके अलावा और भी कई रोगों में इसका उपयोग किया जाता है। डाइजेशन से रिलेटेड समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए भी आप singhnad guggul का सेवन कर सकते हैं। ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत करने में बहुत लाभकारी है। अगर किसी व्यक्ति को लकवा की बीमारी हो गई है तो उस व्यक्ति को इसका सेवन अवश्य कराना चाहिए। singhnad guggul के सेवन करने से लकवा में काफी आराम मिलता है। अगर किसी व्यक्ति के जोड़ों में दर्द रहता है या फिर उसे चलने फिरने में काफी दिक्कत होती है तो वो singhnad guggul का सेवन कर सकता है। दोस्तों, अगर आपके शरीर में किसी भी अंग में सूजन रहती है तो इससे आपको किसी भी काम को करने में काफी तकलीफ होती है। आपके शरीर में किसी भी स्थान पर सूजन होने पर आप singhnad guggul का सेवन कर सकते हैं, इससे आपको तुरंत रिलीफ मिलता है। यदि आपको चलने फिरने में तकलीफ होती है तो ऐसे में भी आप singhnad guggul का उपयोग कर सकते हैं। चलने फिरने में तकलीफ कई कारणों से होती है, लेकिन जो सबसे सामान्य और आम समस्या है वो है घुटनों में दर्द। घुटनों में दर्द की वजह से लोग अक्सर चलने फिरने की समस्या से परेशान रहते हैं। तो इन समस्याओं से बचने के लिए आप singhnad guggul का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं singhnad guggul के नुकसान क्या हैं। दोस्तों, इसका सेवन करने से पहले हमें इसके नुकसान के बारे में भी जान लेना चाहिए। इसका सेवन हमेशा डॉक्टर की देखरेख में करना चाहिए। आप जब भी किसी दवा का उपयोग करें, किसी डॉक्टर से सलाह अवश्य लें, उसके बाद ही किसी भी दवाई या फिर सिरप का उपयोग करें।
कम उम्र के बच्चों को इसका सेवन करने से बचना चाहिए। इसका सेवन केवल 18 साल या उससे अधिक उम्र वालों को ही करना चाहिए। इसका सेवन हमेशा सीमित मात्रा में डॉक्टर द्वारा बताए गए लिमिट के अनुसार ही करना चाहिए। अगर इसमें मौजूद किसी भी इंग्रेडिएंट से आपको एलर्जी है तो इसका सेवन करने से बचना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को singhnad guggul का सेवन करने से बचना चाहिए। इसका सेवन करने से गर्भवती महिलाओं को नुकसान हो सकता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं singhnad guggul के सेवन करने की विधि क्या है। singhnad guggul का सेवन आप एक दिन में दो बार कर सकते हैं। आप इसका सेवन दूध या फिर हल्के गर्म पानी के साथ कर सकते हैं। इसका सेवन आपको सुबह और रात में खाना खाने के बाद करना चाहिए। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।